Very warm welcome to Delhi Study Academy. देखिए, अभी हम बेसिक बायोलॉजी का ये लेक्चर स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो कि आपको नीट में भी हेल्प करेगा और CBSE में तो हेल्प करेगा ही। तो जब हम बेसिक बायोलॉजी की बात करते हैं तो आपके माइंड में सबसे पहले क्या आता है? बेसिक बायोलॉजी मतलब बायोलॉजी को जानना, और बायोलॉजी को जानना है तो हमारे क्लास इलेवेंथ के चैप्टर वन से अच्छा क्या हो सकता है। तो क्लास इलेवेंथ का जो हमारा फर्स्ट चैप्टर है, आप सब उससे रूबरू होंगे। The living world उसका नाम है। हाँ जी, लिविंग वर्ल्ड की अगर बात चल रही है तो लिविंग की डेफिनेशन तो हमें जाननी ही पड़ेगी, उसके बिना तो अधूरा है। तो देखिए, हमारे लिए लिविंग की डेफिनेशन कुछ और है और साइंटिस्ट के लिए कुछ और है। साइंटिस्ट के लिए और हमारे लिए कुछ और है, इसीलिए हमको पढ़ने की ज़रूरत पड़ रही है ताकि हम उस चीज़ को अडेप्ट कर सकें जो बायोलॉजी को देखने का नज़रिया है और जो साइंटिस्ट का जीवों को देखने का नज़रिया है, एनिमल्स को देखने का नज़रिया है। आपको पता होगा हम ह्यूमंस भी एनिमल के अंदर आते हैं, लेकिन हम कॉन्शियस एनिमल है। हमारे ब्रेन के अंदर तीन लेयर्स होती है, शायद आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो अभी आपको मैं डिफाइन कर देता हूँ। तो वो तीनों लेयर हम पे प्रेजेंट होती है। वो तीनों लेयर अगर हम पे प्रेजेंट है तो हमारी एनालिटिकल थिंकिंग डेवलप हो जाती है। उस तीन लेयर को मैं डिटेल में आपको पढ़ाऊंगा जब हम ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ेंगे। फिलहाल मैं बता देता हूं बस कि वो तीन लेयर होती है, लेकिन जो लोअर एनिमल्स होते हैं उनके अंदर वो तीन लेयर, तीनों लेयर नहीं पाई जाती, ओनली दो होगी या फिर एक होगी। तो जिसके पास वो तीन है उसकी एनालिटिकल थिंकिंग डेवलप्ड है, जैसे हम ह्यूमन हो गए। तो इसी के बेसिस पे साइंटिस्ट ने लिविंग की डेफिनेशन आधारित की है, लिविंग की डेफिनेशन उन्होंने दी है। आइए देखते हैं वो क्या डेफिनेशन है जो एनसीईआरटी में गिवन है। Living, any object which is self organised. ये चार वर्ड पे फोकस कीजिएगा, self organised, self replicating, self evolving और self regulated. Any object which is self organised, self replicating, self evolving and self regulated. Organised का मतलब क्या होता है? आपने किसी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में सुना है, जैसे हमारी ऑर्गेनाइजेशन है Delhi Study Academy. तो ऑर्गेनाइजेशन का मतलब वहां जहां पे डिवीजन ऑफ लेबर हो, सबको उनका वर्क बटा हुआ हो। एक इंडिविजुअल बंदा ये नहीं बोल सकता कि I am running a organisation, ठीक है। Yes, he is running a proprietorship business but he is not running a organisation. तो ऑर्गेनाइज का मतलब यहां पे मैं बायोलॉजी के अंदर बात करूं, मेरे हैंड है, इनका एक स्पेसिफिक फंक्शन है। Hand is adapted for a specific function, whether is holding a glass of water और whether it is eating food. मेरे फुट है, उनका एक स्पेसिफिक फंक्शन है। आईज का स्पेसिफिक फंक्शन है, रॉड और कोन सेल्स आईज में प्रेजेंट है, दोनों का स्पेसिफिक फंक्शन है। That is called organise. एक ऑर्गेनाइजेशन ऐसा बना हुआ है जिससे पूरी बॉडी काम कर रही है, डिवीजन ऑफ लेबर हो रखा है, ठीक है।
सेल्फ रेप्लिकेटिंग, रेप्लिकेशन का मतलब, अगर रेप्लिकेटिंग वर्ड आ रहा है इसका मतलब क्या, डीएनए की बात कर रहे हैं, ठीक है। सेल्फ रेप्लिकेटिंग का मतलब क्या हुआ, हमारा जो जेनेटिक मटेरियल है वो रेप्लिकेट करके अपनी नई कॉपी बना सके, नए इंडिविजुअल को बना सके। This is called self replicating. जो हमारा जेनेटिक मटेरियल है, हम बने अपने पेरेंट्स से, हमसे आगे और इंडिविजुअल बनेंगे। आपने देखा है ना, कोई हमें कहता है कि आप तो बिल्कुल अपने फादर जैसे लगते हो, आप तो अपने मदर जैसे लगते हो, आपकी नोज आपके फादर पे गई है। इसका मतलब क्या है, जो वो पर्टिकुलर जीन है वो हमारा कॉपी हुआ है हमारे फादर से। यस, कुछ वेरिएशंस भी आई है, बट हमारा कॉपी तो हुआ है अपने फादर और मदर से। तो देखिए, self organized, self replicating, third पे हमारा है सेल्फ इवॉल्विंग। सेल्फ इवॉल्विंग का मतलब क्या हुआ, एवोल्यूशन का सीधा साधा सिंपल मतलब होता है विकास। एवोल्यूशन का क्या मतलब होता है, विकास। समय के आधार पे आपको पता है कि बायोलॉजी के अंदर विकास ऐसे ही नहीं हो जाता, 100 साल, 200 साल, लाखों साल लग जाते हैं। जैसे पहले हमने पढ़ा है कि टेल देखी जाती थी, ठीक है, बाद में टेल हमारी एक्सटिंक्ट हो गई, चली गई, तो दैट इज ऑल्सो एवोल्यूशन। उस चीज का यूज नहीं था तो वो चली गई, समझ रहे हैं। सो सेल्फ इवॉल्विंग होनी चाहिए। और तीसरा है सेल्फ रेगुलेटेड, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये कॉन्शियसनेस से जुड़ा हुआ है। रेगुलेशन मतलब कैसे कि मैं अपनी बॉडी को रेगुलेट कर सकूं अपने हिसाब से, समझ रहे हैं। इसमें हमारे मोटर न्यूरॉन्स का भी फंक्शन आ जाता है। ये एक बहुत बड़ा टर्म है, यहाँ पे मैं आपको इस लेक्चर में इसको पूरा नहीं समझा सकता, धीरे धीरे आपको पूरी बायो में इसको क्लियर होगा। बट रेगुलेटेड का मतलब आप अभी समझिए कि आपका कंट्रोल है आपके ऊपर, ठीक है। एक वर्ड में मैं इसको अभी ऐसे सिंपली डिफाइन कर सकता हूं। तो ये साइंटिस्ट की डेफिनेशन थी, any object which is self organise, self replicating, self evolving and self regulated, ठीक है। हो सकता है वीडियो इस इंट्रोडक्शन के हिसाब से थोड़ा सा लंबा हो जाए, बट अगर ये क्लियर हो गया तो I am sure आगे के टॉपिक आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। So please be focus and be patient for some time. अब देखिए, बात हो गई ये डेफिनेशन तो उन्होंने दे दी, लेकिन किस बेसिस पे साइंटिस्ट ने ये डेफिनेशन दी। जैसे एरिस्टोटल साहब थे हमारे, उनको डेफिनेशन देने का बहुत शौक था, बहुत उनका वर्क एकदम अमेजिंग था। अराउंड 6000 पेटेंट्स तो उनके नाम अभी आप देखेंगे तो मिल जाएंगे, ठीक है। तो एरिस्टोटल साहब हो गए, लीनियस साहब हो गए, ये लोग इतने बड़े-बड़े बायोलॉजिस्ट थे, तो इन्होंने डेफिनेशन तो दे दी, लेकिन किस बेसिस पे वो डेफिनेशन दी उसके बारे में बात करेंगे। उसी के लिए मैंने यहाँ पे लिखा है characteristics of living. आप अगर अपने घर से बाहर जाएंगे, आप चीज़ों को देख के इजीली बता सकते हैं कि ये Living है या डेड है, लेकिन वो हो गई आसान भाषा, वो साइंस की भाषा नहीं है। अगर हमें किसी साइंटिस्ट को समझाना है, अगर हमें प्रूफ करना है, कोई नया ऑर्गेनिज्म हमने ढूंढा है और हमें प्रूफ करना है कि वो Living है या नहीं है, तो हम क्या करेंगे, हम साइंटिफिकली उसके कुछ चार पांच क्राइटेरिया साइंटिस्ट ने डिसाइड किए हैं, उसके ऊपर हम उसको प्रूफ करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला यहाँ पर जो क्राइटेरिया वो होता है, वो होता है बहुत बेसिक बट वेरी इंपॉर्टेंट, उसको हम कहते हैं ग्रोथ।
ग्रोथ का क्राइटेरिया होता है कोई चीज ग्रो कर रही है या नहीं कर रही, उसके बेसिस पे हम उसको Living कहते हैं। ग्रोथ में भी दो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, उसके बारे में हमें पढ़ना है, ठीक है। दूसरा यहाँ पर जो हमारा क्राइटेरिया होता है वो होता है मेटाबॉलिज्म। क्या होता है? मेटाबॉलिज्म। ये सब कुछ हम डिटेल में पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में, बस अभी मैं आपको ये बता रहा हूं कि ये चीजें हमें जानना जरूरी है Living को समझने के लिए। मेटाबॉलिज्म आप सबको पता है, जैसे अगर हमारे, अ, हॉस्पिटल में अनफॉर्चुनेटली किसी पेशेंट की डेथ हो जाती है तो जो जूनियर डॉक्टर होते हैं वो सीनियर को किस भाषा में बताते हैं कि all the metabolic processes are stopped, है ना, या फिर ब्रेन डेड। दो हमारे पास, अ, डेथ को डिफाइन करने के टर्म होते हैं। या तो हम कहेंगे कि मेटाबॉलिक प्रोसेस स्टॉप हो गए, यानी कि बॉडी में कोई भी केमिकल रिएक्शन नहीं चल रही है। मेटाबॉलिज्म क्या होता है? Chemical reaction occurring inside the body, whether it is glucose का टूटना हो गया C six H twelve O six, ठीक है, या फिर हमारा रेस्पिरेशन हो गया, ये सब मेटाबॉलिज्म के प्रोसेस है। उसके बाद तीसरा हमें पढ़ना है कॉन्शियसनेस। कॉन्शियसनेस स्पेलिंग को थोड़ा चेक कर लीजिएगा, अगर मैं मिस्टेक कर रहा हूं तो I am sorry for that. Consciousness क्या होता है? जैसे कि हम कॉन्शियस है, हम अपने आप कॉन्शियस है, आप अभी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, जिस भी चीज़ के लिए आप पढ़ रहे हैं तो आप कॉन्शियस है उस चीज़ के लिए, ठीक है। तो कॉन्शियसनेस इज बेसिकली क्या कि हमने एनवायरनमेंट को लेके हम अवेयर है, थोड़ी सी हमारे अंदर चिंता होती है, थोड़ा सा प्रेशर होता है, वो भी एक कॉन्शियसनेस का ही पार्ट है, तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। उसके बाद फोर्थ पे हम पढ़ेंगे सेल्यूलर स्ट्रक्चर। सेल्यूलर स्ट्रक्चर के बारे में इसमें हम क्या पढ़ेंगे कि हमारी सेल्स किस चीज़ों से बनी है, बेसिकली हमारी सेल के अंदर क्या पाया जाता है, जैसे mitochondria, Golgi apparatus, this kind of things. उसके बाद हम पांचवा एंड लास्ट में हम पढ़ेंगे रिप्रोडक्शन। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है Living को डिफाइन करने का, और इसमें ग्रोथ और रिप्रोडक्शन में मैं आपको बहुत इंटरेस्टिंग बातें बताऊंगा कि ग्रोथ और रिप्रोडक्शन अगर किसी में हो रहा है तो ये प्रॉपरली डिफाइन नहीं करता वो Living है या डेड है। ये एक इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पे आने वाली है ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन के बारे में। जैसे कि आप किसी को देखते हैं, अगर वो ग्रोथ और रिप्रोड्यूस कर रहा है तो हम उसको Living नहीं कह सकते जब तक हम और कुछ चीज चेक नहीं कर लेते। अब वो क्या है वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में इनके बारे में बात करेंगे। फिलहाल आपको आई होप आपको ये डेफिनेशन समझ आई होगी और इसको आप याद रखेंगे एंड नेक्स्ट वीडियो में मेरे साथ बने रहेंगे। Thank you.